हेलो welcome friends और मैं Susheel A Ragade. आज ये एक नए सेटअप में मैं आपके सामने खड़ा हूँ और ये से जो सेटअप है, मेरा जो फ्रेंड है Akash Jadhav, आप सब उनको जानते हैं। और ये एक स्पेसिफिकली उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया कि जो ये जो SBI का जो Circle Based Officer का जो वैकेंसी आया है, और SBI आपको पता है कि SBI मतलब सरप्राइजेस देता है। आपको पता होगा कि जो SBI जूनियर एसोसिएट का मेंस का एग्जाम था, उन्होंने बस बहुत कम दिन के पहले उसका डेट बताया था। और SBI जो CBO है, Circle Based Officer, उसके लिए भी उन्होंने बहुत कम टाइम दिया, यानी कि कल ही उन्होंने एग्जाम की डेट बताई है और वो है ट्वेंटी एथ नवंबर को है, अट्ठाईस नवंबर को एग्जाम है। तो अभी मुझे इतने लोगों के फ़ोन आए, कम से कम मुझे बीस पच्चीस लोगों के फ़ोन आए और सौ से ज़्यादा लोगों के मैसेजेस आए कि सर अभी इतने कम दिन में इसकी तैयारी कैसे करें, क्योंकि आपको पता है कि ये जो इसके लिए जो एलिजिबल लोग हैं, ये ऐसे लोग हैं कि जो ऑलरेडी बैंक में काम कर रहे हैं, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल ऐसा एक्सपीरियंस है, और वो लोगों का जो कॉन्टैक्ट है बैंकिंग एग्जाम से वो छूट गया है। तो इसलिए अभी ये जो दस पंद्रह दिन हमारे पास बचे हैं, इसका कैसा यूटिलाइजेशन करें, इसके बारे में मैं सर के साथ डिस्कस कर रहा था। तो उन्होंने कहा कि हम एक बैच चालू करते हैं इंटरव्यू का, लेकिन फिर डिस्कशन करते करते ऐसा भी एक हमारे दिमाग में थॉट आया कि चलो हम एक थोड़ा सा स्टूडेंट्स के लिए एक फास्ट ट्रैक बैच चालू करते हैं, यानी कि जो स्टूडेंट्स का कॉन्टैक्ट टूट गया है पढ़ाई से, उनको मैथ्स है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, जीके का एक रिवीजन हो जाए फास्ट, और उसके बाद फिर हम इंटरव्यू का तैयारी कर ले। तो आपको तो पता है मैं आरबीआई के लिए, नाबार्ड के लिए, सेबी, आईआरडी के लिए काफ़ी सालों से गाइड कर रहा हूँ, एग्जाम के लिए भी कर रहा हूँ, इंटरव्यू के लिए भी कर रहा हूँ। तो आ, मैं एवरी ईयर नियर अबाउट दो सौ तीन सौ लोगों का इंटरव्यू मैं लेता हूँ। तो और मैक्सिमम जो लोग होते हैं वो SBI से होते हैं, अलग अलग पब्लिक सेक्टर बैंक से वो लोग होते हैं, वो मेरे पास इंटरव्यू के लिए आते हैं। तो सर ने कहा कि आपकी एक्सपर्टीज़ है इंटरव्यू में, तो हम दोनों मिला के एक <coughs> एक हम प्रोजेक्ट हाथ में लेते हैं, क्योंकि अगर आप देखेंगे ना इसमें नियर अबाउट तीन हज़ार आठ सौ पचास तो चार हज़ार के आसपास ये वैकेंसी हो जाएगी। और आपको पता है SBI में अगर आपको जाना है तो SBI पीओ के थ्रू जाना बहुत ही डिफिकल्ट है, क्योंकि दस लाख के ऊपर एप्लीकेशंस आते हैं। लेकिन ये Circle Based Officer का एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी आपको मिला है, तो आपको ये अपॉर्चुनिटी गंवानी नहीं चाहिए। अभी बहुत सारे लोगों का ये भी डाउट है कि सर इसके लिए एप्लीकेशंस कितने आए हैं। तो अभी आपको तो पता है कि थोड़ा इधर उधर से कांटेक्ट रहे, मैं, मैं SBI पीओ सिलेक्शन हुआ था मेरा, SBI Scale II में भी हुआ है, मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स हैं, तो मुझे एक थोड़ी सी जानकारी ऐसी मिली है कि नियर अबाउट तीस हज़ार के आसपास इसके एप्लीकेशंस आए हैं। तो ऐसा मान लीजिए कि कुछ लोगों का फॉर्म्स मतलब इनएलिजिबल हो जाएंगे वो कुछ डॉक्यूमेंट की वजह से, या फिर कुछ लोग अभी फेस्टिवल सीजन है तो कुछ लोग एग्जाम नहीं देंगे। तो इसलिए नियर अबाउट अगर आप देखेंगे तो चार हज़ार पोस्ट के लिए उन्होंने कहा है कि थ्री टाइम्स वो बुलाएंगे।
तो थ्री टाइम्स मतलब बारह हज़ार लोगों को बुलाएंगे और नियर अबाउट चौबीस हज़ार लोगों के आसपास लोग एप्लीकेशन दे देंगे, यानी कि टू इस टू वन का रेशो है। इसका मतलब है अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली एलिजिबल यानी कि पास हो जाएंगे मेंस के लिए, यानी कि इंटरव्यू के लिए ये पास हो जाएंगे। तो आप ये जो अपॉर्चुनिटी है आप ये मत छोड़िए और हम दोनों मिला के यानी कि Akash Jadhav सर वो पूरा ये जो एग्ज़ाम है हमारा, मैथ्स है, इंग्लिश है, रीजनिंग है, उसके बाद जीके है, लेटर है एंड उसके बाद एसे है, ये सारा पोर्शन जो है वो इनकी इंस्टीट्यूट संभालने वाली है। और ये सारा हो जाने के बाद जो इंटरव्यू का पोर्शन है, मैं और हमारे पास काफ़ी सारे एक्सपीरियंस लोग हैं जो बैंक से रिटायर्ड हुए हैं, SBI से रिटायर्ड हुए हैं, वो आपकी मदद करेंगे इसमें। और क्योंकि क्या है देखो, SBI में जनरली वैकेंसी आती है दो हज़ार के आसपास, लेकिन अभी ये चार हज़ार वैकेंसी है और बहुत कम लोग इसके लिए एलिजिबल है। और जो लोगों ने इसका फॉर्म भरा है वो काफ़ी लकी है। मैं उनके लिए कहता हूँ कि आप ये अपॉर्चुनिटी मत जाने दीजिए। दिवाली का टाइम है, लेकिन इसकी अच्छी तरीके से पढ़ाई कर लीजिए आप और ये अपॉर्चुनिटी मत छोड़िए किसी भी हाल में। अभी मैं मेरे जो फ्रेंड है Akash Jadhav सर, उनको यहाँ पे इनवाइट करता हूँ, वो आपको गाइड करेंगे। And welcome Akash sir.
Thank you Sushil sir. सबसे पहले मुझे इस चैनल पे आने का और आपको गाइड करने का मौका दिया, इसलिए State Bank of India का जो CBO का ऐड है उसके बारे में मैं कुछ मिनटों में आपको थोड़ा सा गाइड करूंगा। आ, कुछ क्रुशियल इन्फॉर्मेशन उसमें आपको मिल जाएगी, सो that preparation के लिए आगे के पंद्रह दिनों के लिए और सबसे इंपॉर्टेंट इंटरव्यू के लिए भी आपको उसका फायदा होगा। So let's start. इस एग्जाम के लिए अगर हम देखेंगे तो State Bank of India, सबसे पहले मैं मेरा खुद का इंट्रोडक्शन देता हूं क्योंकि मैं इस चैनल पे नया हूं। आ, मेरा नाम Akash Jadhav है। मैंने बीई कंप्लीट किए ई एन टी सी में से, government college of engineering Aurangabad से। आ, बाद में मैंने आई सी आई सी आई बैंक में दो साल फॉरेन एक्सचेंज डिपार्टमेंट में हेडक्वार्टर मुंबई में काम किया था। आ, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में S S C C G L की जो एग्जाम है उसमें मेरा रैंक ऑल इंडिया रैंक पचास था। बैंकिंग में State Bank of India की एग्जाम मैंने दो बार, एक बार State Bank of India के लिए, एक बार स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद के लिए, दो बार मैं पीओ रह चुका हूँ। Bank of Maharashtra, Bank of Baroda, Bank of India, Central Bank of India, Punjab National Bank, in banks में आ, मेरा पीओ करके फाइनल सिलेक्शन हुआ है। साथ ही साथ यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस में मैं ए ए ओ पोस्ट पे सिलेक्ट हो चुका हूँ। एमबीए एंट्रेंस कैट मैंने 2006 टू 2006-7 टू 2013 तक अपियर की है। वहां से मुझे आ, कैट में से FMS Faculty of Management Studies University of Delhi ये कॉलेज अलॉट हुआ था।
तो ओवरऑल इस एग्जाम के लिए 2010 से मैं बच्चों को गाइड कर रहा हूं औरंगाबाद में, यहाँ Sankalp Education थ्रू। अभी इस एग्जाम के बारे में अगर हमें इंफॉर्मेशन देखनी है तो सबसे पहले ऑनलाइन एग्जाम की लेवल जो होगी वो मॉडरेट एग्जाम की लेवल होगी, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होगी। SBI pre, SBI PO pre इतनी ईजी और SBI PO मेंस इतनी डिफिकल्ट नहीं होगी। इन दोनों के बीच में एडवर्टीजमेंट की डिफिकल्टी लेवल रहेगी। ये अनुमान मैंने किस एंगल से या किस इंफॉर्मेशन को लेके लगाया है तो आप देख सकते हो ये SBI का कल का नोटिफिकेशन है जिसमें उन्होंने बोला है, देखिए State Bank of India PO का जब नोटिफिकेशन आता है तो उन्होंने प्री में कभी भी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड लिखते हैं और मेंस में डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन लिखते हैं। State Bank of India PO का एडवर्टाइजमेंट, यहाँ पे एक ही एग्जाम होगा तो यहाँ पे उन्होंने डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन लिखा है, मतलब State Bank of India PO pre के प्री से डिफिकल्टी लेवल थोड़ी ज्यादा रहने के चांसेस है। सेकंड पॉइंट, क्वेश्चन की मार्किंग अगर आप चेक करोगे तो एक क्वेश्चन को दो मार्क्स है, उसका भी थोड़ा बहुत अर्थ ये निकलता है कि एग्जाम की difficulty level easy to moderate या फिर मॉडरेटेड मॉडरेट टू डिफिकल्ट के बीच में हो सकती है। पीओ के लिए जनरल इकोनॉमी और बैंकिंग अवेयरनेस तक की सिलेबस सीमित रहता है, बट यहां पे साथ ही साथ KYC, anti money laundering, preventive vigilance and legal issues, ये वाला पार्ट साथ में आएगा। आ, वैसे भी सुशील सर इन सेकंड वाले पार्ट में माहिर है, वो वो वाला पार्ट जो है वो एग्जाम के लिए संभाल लेंगे। रीजनिंग और कंप्यूटर के साथ साथ रीजनिंग ये आता है। जनरली जब कंप्यूटर लिखा हुआ होता है तब उस एग्जाम में इनपुट आउटपुट वाला क्वेश्चन शायद आता ही आता है। जैसे लास्ट टाइम आरबीआई के एसओ के लिए, Scale II एसओ के लिए एग्जाम थी, उसमें भी इनपुट आउटपुट वाला पार्ट आया था। State Bank of India assistant mains के लिए भी इनपुट आउटपुट वाला पार्ट रीजनिंग में आया था। लेटर राइटिंग और एसे राइटिंग वाला पार्ट 25-25 मार्क्स का है। आप थोड़ा सा देखिए कि 30 मिनट्स में आपको लेटर और एसे दोनों भी कंप्लीट करना है। 250 वर्ड्स का एसे है, मतलब टाइम आपको काफी कम मिल रहा है, उसकी भी प्रैक्टिस आपको पहले से ही करके रखनी है। तो ओवरऑल ये वाला पार्ट जो है ये उनका टेस्ट का, ऑनलाइन टेस्ट का पैटर्न है। हालांकि ऑनलाइन टेस्ट क्वालिफाइंग नेचर की है, बट आपको वहां पे भी अच्छी तरह से एक्सेल करना पड़ेगा। चलो फिर से एक बार इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको इन पंद्रह दिनों में, क्योंकि का ज्यादातर देखने वाले लोग जो है, ये वीडियो देखने वाले लोग वो वर्किंग होंगे, तो उन्हें ज्यादा एम्फेसिस जो है वो डीआई के ऊपर, उसके बाद में ज्यादा favourite topic State Bank of India office level में कभी भी परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के ऊपर जनरली एक आधा डीआई आता है या फिर परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के अलग से क्वेश्चन भी आते हैं। तो पी एंड सी प्रोबेबिलिटी वाला part, commercial maths mix DI या अरिथमेटिक मिक्स डीआई जो है वो वाला पार्ट आ सकता है, और डेटा सफिशिएंसी और क्वांटिटी बेस्ड इनइक्वलिटी में मिक्स करके कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं। State Bank of India PO में हर साल डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ये सेक्शन अलग से होता है। आ, ये सेक्शन में अलग से सेक्शन होता है, बट सारे क्वेश्चन डीआई के नहीं होते। उसमें कुछ ना कुछ नंबर सीरीज मिक्स होता है एक आध क्वेश्चन में, कोई क्वेश्चन में प्रोबेबिलिटी वाला पार्ट मिक्स करके आता है, डेटा सफिशिएंसी या क्वांटिटी बेस्ड इनक्वालिटी, इसमें से कोई ना कोई पार्ट आ ही जाता है। नेक्स्ट पार्ट है लॉजिकल रीजनिंग का। वहां पे आप ज्यादा से अच्छे से तैयारी कर सकते हो मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल का सिटिंग अरेंजमेंट एंड पजल, साथ ही साथ रिवर्स एंड रिवर्स सिलो वाला पार्ट था। न्यू पैटर्न में फ्यू ओनली फ्यू के क्वेश्चन जो है पिछले एक साल से continuous, in fact NABARD office attendant को भी फ्यू ओनली फ्यू का कॉन्सेप्ट आया था। क्रिटिकल रीजनिंग का पार्ट पांच एक मार्क्स को हर एक एग्जाम में आता ही है, आ, वो वाला पार्ट आपको, और रीजनिंग एंड कंप्यूटर दिया है तो आपको इनपुट आउटपुट इनपुट आउटपुट वाला जो टॉपिक है वो भी अच्छे से करके रखना है। तो ये रीजनिंग वाला पार्ट यहाँ पे आपको फोकस करना पड़ेगा। इंग्लिश के लिए आपके हाथ में काफी कम दिन है, तो आप इंग्लिश के लिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को जो State Bank of India assistant mains का पेपर हुआ था उसका एनालिसिस अच्छे से कीजिए, उसका फायदा आपको जरूर होगा। तो इंग्लिश के लिए ये वाला पार्ट। जनरल अवेयरनेस के लिए current affairs, economy, banking awareness और बैंकिंग का करंट अफेयर्स, ये वाला पार्ट जो मैंने रेड कलर में लिखा है ये State Bank of India PO के लिए कॉमन है। इसके साथ आपको KYC, anti money laundering, preventive vigilance और लीगल इश्यूज, ये वाला पार्ट एक्स्ट्रा कर, एक्स्ट्रा करना है। हालांकि सबसे ज्यादा वेटेज रीजनिंग और जीए के लिए है, तो आपको ये वाला पार्ट अच्छे से करके रखना है। There is no sectional cut off as in State Bank of India PO और SBI क्लरिकल मेंस। जैसे SBI के किसी भी एग्जाम को सेक्शनल कट ऑफ नहीं होता है, नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ ही होती है। इंटरव्यू के लिए सिलेक्शन वन इस टू थ्री के रेशियो में होता है। Next, online exam qualifying nature की है, selection purely based on interview है। अभी एग्जैक्टली नंबर ऑफ वैकेंसीज और बाकी सब चीजों के मायने क्या है, सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी ये क्यों है। जब मैंने last time circle based officer का जब एडवर्टीजमेंट आई, आई थी, तब मैंने एडवर्टीजमेंट को टाइटल दिया था कि डिकेड की सबसे बड़ी एडवर्टीजमेंट डिकेड की 2010 से लेकर अभी तक की वर्किंग प्रोफेशनल के लिए, क्योंकि इतनी ज्यादा वैकेंसीज इतने बड़े स्केल पे State Bank of India में इसके पहले के 10 साल में कभी भी नहीं आई थी। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी स्टूडेंट के लिए बनती है। एग्जाम के लिए एप्लीकेशंस जो अलग अलग सोर्सेस मेरे और सुशील सर के है, हमने जहां पे जानकारी ली तो अप्रोक्सीमेट थर्टी थाउजेंड कैंडिडेट्स जिन्होंने अप्लाई किया है। अभी वैकेंसीज है तीन हजार आठ सौ पचास इंटू थ्री ग्यारह हजार पांच सौ पचास स्टूडेंट क्वालिफाई होंगे मेन इंटरव्यू के लिए, इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई होंगे। अभी आउट ऑफ थर्टी थाउजेंड ये अगर आप रेशियो निकालोगे तो ये आपका रेशियो आएगा one is to approximate two point eight, but ratio one is to two point eight अभी नहीं है, क्योंकि इसमें से आपको माइनस करना है जो स्टूडेंट अब्सेंट रहेंगे वो, और साथ ही साथ जिन स्टूडेंट के पास वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है, जिन्होंने जस्ट फॉर्म कोई फेक एक्सपीरियंस के नाम पे फॉर्म भरा है, ऐसे स्टूडेंट भी माइनस होंगे। तो मेरा एक अंदाजा है कि आपकी जो कंपटीशन है वो तीस हजार बच्चों के साथ नहीं है, वो बिटवीन 22 टू 25,000 स्टूडेंट के साथ में आपकी कंपटीशन है। मतलब एक पोस्ट के लिए लगभग दो स्टूडेंट को कॉल किया जाएगा, वन इज टू टू ये रेशियो होगा रिटर्न एग्जामिनेशन से लेके इंटरव्यू तक का। तो काफी आसान भी है और साथ ही साथ नंबर ऑफ डेज आपके पास में कम है। आप में से ज्यादातर लोग अभी आउट ऑफ टच है। साथ में 2016-17 से आगे बैंकिंग के एग्जाम का पैटर्न काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो गया। आप में से काफी लोग जो है वो वर्किंग होने की वजह से उन्होंने कभी तैयारी की भी होगी, तो तैयारी 2014, 15, 16 तक आपने तैयारी की है। 17 से आगे एग्जाम का डिफिकल्टी लेवल काफी ज्यादा बड़ा है, आपको कट ऑफ से भी थोड़ा सा अंदाजा उसका आ सकता है। तो टाइम आपके पास में कम है। मैंने आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक की भी लिस्ट जो है आपको दे दी है, उन टॉपिक के ऊपर आपको फोकस करना है। नेक्स्ट, इस एग्जाम के लिए हमारा हिंदी इंग्लिश में जो बैच है वो बैच थर्टीन से स्टार्ट होगा। बैच हिंदी इंग्लिश में होगा क्योंकि जितनी भी फैकल्टी मेरे पास है यहाँ पे संकल्प में, उसमें से आधे से ज्यादा फैकल्टी एनी हो हिंदी मीडियम से पढ़ी हुई है, तो उन्हें पढ़ाने के लिए ज्यादा दिक्कत नहीं हुई। इंग्लिश की फैकल्टी है, एलआर की फैकल्टी है, खुद डिस्क्रिप्टिव वाला पार्ट पढ़ाने की फैकल्टी है, या फिर सुशील सर खुद है, वो ज्यादातर अभी तक उन्होंने ज्यादातर एंटरटेन किया है हिंदी स्पीकिंग क्राउड को। तो ये एड में नंबर ऑफ वैकेंसीज वैसे भी नंबर ऑफ एप्लीकेशन कम है, तो अक्रॉस इंडिया स्टूडेंट को एडवांटेज देने के लिए ये वाला बैच जो है वो हिंदी इंग्लिश में स्टार्ट होगा। बैच सबसे पहले, वैसे तो बैच पहले प्लानिंग थी कि इंटरव्यू के लिए हो, बट अभी पंद्रह दिन के लिए पहले शिफ्ट हो गया है। अभी उसमें ऑनलाइन टेस्ट की पहले तैयारी करवाएंगे और जैसे ही ऑनलाइन टेस्ट खत्म होता है तो उसके बाद में बिना हमें वेट किए हमें इंटरव्यू की बैच भी साथ ही साथ हमें स्टार्ट करनी है रिटर्न एग्जाम होने के तुरंत बाद। तो बैच जो है रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए थर्टीन टू ट्वेंटी सेवन के बीच में एक ऑनलाइन टेस्ट के लिए बैच चलेगी, जिसमें हम क्विक रिवीजन करवाएंगे without any holiday. Without any holiday पंद्रह दिन की ये बैच कंटिन्यूस चलेगी। बैच में इनिशियल लेवल में हमने ऑर्गेनाइज किया है सुबह सात से सवा नौ और शाम को सात से सवा नौ। वर्किंग प्रोफेशनल है इसीलिए सवा आ, सवा सवा घंटे के एक एक घंटे के दो लेक्चर्स है, पंद्रह मिनट का गैप। सो डेली चार सेशन हम लेंगे, सेशन लाइव रहेंगे। जिन वर्किंग प्रोफेशनल को ये सेशन लाइव अटेंड करने में प्रॉब्लम है टाइमिंग की वजह से, उन्हें ये सेशन रिकॉर्डेड फॉर्मेट में तुरंत बाद में अवेलेबल रहेंगे एग्जाम होने तक, तो उन्हें कोई ज्यादा दिक्कत वहां पे नहीं आएगी। डेली चार सेशन और उसमें हम क्विक रिवीजन करवाएंगे जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का। अगर स्टूडेंट की डिमांड आती है कि नहीं यहाँ पे हमें और ज़्यादा सेशन चाहिए क्योंकि हमें छुट्टी है, हमने छुट्टी जो है इस एग्जाम के लिए टारगेट करके हमने साइड में कुछ छुट्टियां रखी है, तो उन स्टूडेंट के लिए या वैसे स्टूडेंट के लिए हम नंबर ऑफ सेशंस चार से ज़्यादा भी बढ़ा सकते हैं, सो that maximum student जो है वो ये एग्जाम के लिए अपीयर हो पाए और रिजल्ट ओरिएंटेड ये बैच बने। बैच के लिए जो फैकल्टीज है वो फैकल्टीज मैं खुद आकाश और मेरे साथ में अमित पाटिल, वो क्वांट वाला पार्ट संभालेंगे। एलआर के लिए मयूर मखीजा, इंग्लिश और डिस्क्रिप्टिव के लिए हमारे यहाँ पे नसीर हैदर फैकल्टी है, वो इंग्लिश और डिस्क्रिप्टिव वाला पार्ट साथ ही साथ संभालेंगे। जनरल अवेयरनेस के लिए निखिल डांगे सर और इंटरव्यू के लिए ओवरऑल जिस बंदे ने पूरे इंडिया में एक Reserve Bank of India को एक ग्लैमर दिया है, वैसे सुशील रगड़े सर इंटरव्यू का पार्ट कवर करेंगे। तो ओवरऑल इस हिसाब से अपना बैच जो है, अपना बैच इस हिसाब से चलेगा। आगे का जो पार्ट है, आगे का पार्ट सुशील सर कंटिन्यू करेंगे। धन्यवाद।
Thank you Akash sir. तो ये जो बैच होगा ये आकाश सर का जो प्लेटफॉर्म है उसका जो नाम है आई प्रथम ऐप है, उस पर होगा। इसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप वहाँ पर जाइए। और मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आकाश सर का जो एक्सपर्टीज़ है आप उसका मतलब यूटिलाइज़ कीजिए उनका एक्सपर्टाइज, और ये अपॉर्चुनिटी मत जाने दीजिए। और जैसे ही ये एग्ज़ाम हो जाएगा उसके बाद हम इमीडिएटली इंटरव्यू का प्रिपरेशन चालू करेंगे। उसमें कुछ रिकॉर्डेड वीडियोस हो सकते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टर्म्स के लिए। उसके बाद अभी अभी देखो आपको पता है कि ये लॉकडाउन का पीरियड है, तो इसके लिए इंटरव्यू कैसे लेना हम उस टाइम पे डिसाइड करेंगे। अगर गवर्नमेंट ने परमिशन नहीं दिया हमें तो फिर हम जूम मीटिंग पे, फ़ोन पे हम इंटरव्यू अरेंज करेंगे। और अगर किसी बड़े सिटी से, क्योंकि मुझे ऑलरेडी एक्सपीरियंस है आरबीआई ग्रेड बी के इंटरव्यू लेने का, मैंने पूरे इंडिया के बड़े बड़े सिटी में जैसे दिल्ली हो, कलकत्ता हो, अहमदाबाद हो, बैंगलोर, चेन्नई, मुंबई, पुणे, औरंगाबाद, नागपुर, सब जगह पे मैंने इंटरव्यू कंडक्ट किए हैं। और अगर काफ़ी ज़्यादा डिमांड आती जैसे मुंबई जगह से या दिल्ली से, तो हम वहाँ पे कुछ एक दिन का वर्कशॉप भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। और जैसे आकाश सर ने बताया है कि ये सबसे बड़ा डिकेड का सबसे बड़ा एडवर्टाइजमेंट है वर्किंग प्रोफेशनल के लिए, और SBI में जाने का सबसे अच्छा और इजी रास्ता मुझे लगता है। क्योंकि आप सबको पता है आप लोगों ने फॉर्म इसीलिए भरा है क्योंकि आपको थोड़ा सा डर है कि कि आपका जो बैंक है वो प्राइवेटाइजेशन हो सकता है, काफ़ी सारी न्यूज़ आ रही है। और SBI आपको पता है कि सबसे इंपॉर्टेंट बैंक है, सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक है वो, तो वो कभी प्राइवेटाइज नहीं हो सकता है। तो ये ये लोगों को पता है कि वहाँ पे देखो काम है, काम तो सब जगह पे है, आप कोई भी बैंक में जाइए आराम तो कहीं पर भी नहीं है। लेकिन अगर आपको पूरा आपका फ्यूचर अगर सिक्योर करना है, अच्छे प्रमोशन भी अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे फॉरेन में भी पोस्टिंग होती है। कुछ मेरे फ्रेंड्स है अभी लंदन में काम कर रहे हैं, कुछ हांगकांग में है, आ, कुछ जापान में है, यहाँ पे कुछ जैसे फॉरेक्स में काम करते हैं, लंदन में ब्रांच मैनेजर है। तो इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ है आपको SBI में जाके मिलने वाली है, तो इसलिए ये अपॉर्चुनिटी मिली है। और हम दोनों जैसे आकाश सर है और मैं हूँ, ये दोनों का एक एक फर्स्ट प्रोजेक्ट है और ये हमें भी सक्सेस करना है, क्योंकि जब आपको जॉब मिल जाएगा आपका सक्सेस ही हमारा सक्सेस है। So thank you very much for watching this. और आपके जितने सारे फ्रेंड्स हैं जो लोगों का इसका बेनिफिट हो सकता है, क्योंकि बहुत कम दिन बचे हैं, तो आज ही आज आप आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको ये वीडियो पहले सेंड कर दीजिए, कम से कम उनको पैटर्न तो पता चलेगा कैसे पैटर्न है, कैसी तैयारी करनी है, और कुछ आपके डाउट्स है तो वो कमेंट बॉक्स में मुझे आप पूछ सकते हैं। So thank you very much and all the best your preparation. आप कुछ भी एक भी आपको our waste नहीं करना है, दिवाली के टाइम है मुझे पता है, लेकिन अच्छे यूटिलाइज कीजिए, क्योंकि आपकी आगे आने वाली जो दिवाली है वो अच्छी तरीके से आपको मनाने का मौका मिलेगा। Thank you very much.